पार्टी के जानिब से मेरे अपने जानिब से नुश्रत बेगम साहेबा को मैं बहुत बहुत मुबारक बात पेश करता हूँ अलशरे प्यू कॉलिज फो बोईस अब जिवर्गी रोड़ अलशरे प्यूद्ध बहुत मुबारक बात देती हूं कि नासे सर ने आप लोगों को खाबिल समझाए कि आप लोगों को पोस्त मिली इसमें ऐसे कई मेहने मेरे हैं जो कॉंग्रेस में अब तक काम करें हैं आप लोगों को आश्तक पोस्त भी नहीं मिला हुआ पर और उनको मा नासे सर पूरा करने की पूरी कोशिश करेंगे और दूसरी बात मैं ये कहना चाहती है जो भी ये पोस्ट लिये हैं तो कल से इंशालला पूरी जुम्मेदारी से ये काम निभाना है आप लोग को और नासे सर को इस बड़ जिता करी रहेंगे अब पूरे लेडिस का काम है ये पूरे मिलकर जिताना है इस बार ये पोस्ट लेके घरों में बैठना नहीं है जो भी लोग ये पोस्ट लिये हैं वो दददस का गुरूप बनाएं ददस का गुरूप बनाकर कैनवेसिंग भी करना है और पूरा ओट दालने तक आपका गुरूप आपके साथ पोस्ट लिये ना कम से कम एक एक लेडी 100-100 लोगों को एक गुरूप बनाना जाकर फिर लोगों को समझाना कि ये पोस्ट है आप उनके लीडर रहेंगे हम आपके लीडर है तो आप उनके लीडर रहते आप जिसको गुरूप बना रहे ना उनके लीडर आप लोग रहते त आज बुलबर्गा नौर्थ कॉंस्टेंसी के महिडा गटक के सदर और आफिस बेर्ट का अपॉइंटमेंट हुआ है मैं अपनी जानिब से मुबारक बात पेश करता हूँ महिडा गटक के नौर्थ के सदर नुस्ट बेगम साहबा को और तमाम उनके आज जितने भी आफिस बेर्ट लिये है मुसर्शिल तोर पर हर महले में हर एरियाज में तकरीब दस से बाराफ मीटिंग्स जो है अलड़ी नुस्ट बेगम साहबाने और अब तमाम लोगों ने अपने अपने मोलों में किया है मैं जनतदल के एक लीडर के हज़िये से नौर्थ के एक कैंडिडेट के हज़िये से आपसे मैं गुजारिश करना चाहता हूँ आपसे मैं रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि ये एलेक्शन आपके जिम्मेदारी में हैं क्यूंकि कॉंग्रेस की कैंडिडेट एक मुस्लिम खातून है और आपकी ये बड़ी जिम्मेदारी है कि आप अवाम तक और खुसुशी तरपर मुस्लिम खातून तक पहुंच कर उनको बताएं कि गुलिष्टा पांच साल में मुस्लिम खातून यम्मेले रहने के बावजूद मिल्लत को कितने बड़ा नुक्सान हुआ है जिसकी तरह के से मामलात इन पांच सालों में आये हैं ये आप जानते हैं ये नर्सी से शुरू होकर परजुम चार परसंट डिजरोईशन को खतम करने तक के मामले चल रहे हैं एक तरह इस तरह से मामले हैं जहां पर गुलबरगा के आपके भाई ने हर चीज़ को आगे बढ़कर के लड़ा है अरुथ तरह उनके खामोशी है इस तूश को अगर आपब बताएंगे तो इन्शालला हो गुलबरगा के मुस्लिम कातुन भी हमारे साथ जुड़ करके इकाम करेंगे और दस तारिक को एलेक्शन है इस दस तारिक का एलेक्शन इसमें जीत होना है इंशालला होताला हमारी तब की महनत है हमारी सब की नियत है तो उसके अदर सबसे बड़ा किरदार अगर किसी का है तो वो आप लोगों का है आप किसी में जाने आप जितना महनत करेंगे आप खुद अपने आपको कैंडिडेट समझें नासिर उस्ताद आपका भाई है समझ कर आपकर काम करेंगे तो इंशालला आप में ज्यादा से ज्यादा लोग तक आप पहुंच सकती क्यूंकि आप पार्टी के जिम्मेदार भी हो गए पोस्ट भी आपका आगाया है जिम्मेदारी आपकी बहुत ज्यादा बढ़ गई है आप खातून को समझाना है कि जो कवर्मेंट के स्कीम से पांच साल तक किसी को नहीं मिले मैं आप से वाइदा करता हूं कि जिदने के बाद यह जिम्मेदार जो पोस्ट लिए है सबसे पहल कर रहा है आपके रेकमेंडेशन तो खाड़ी नहीं करूंगा इंशाब आपका काम आज से शुरू होगा मैं और एक बार बहुत बहुत पार्टी के जानिब से मेरे अपने जानिब से नुसरत बेगम साहिबा को मैं बहुत-बहुत मुबारक बात पेश करता हूँ और साथी साथ ये उमीद रखता हूँ कि इस दिमेदारी मिलने के बाद जो काम अब तक चल रहाता है उससे कम से कम एक दस गुना ज्यादा काम आप इंशालला अब कर सकते हैं आपकी सलाययत है, आपकी ताकत है आपकी पैजान लोगों तक है अच्छे अच्छे जो जहन रखने वाले जो हमारे सोशल वर्कर्स हैं जो खातून हैं जो मिलत की बेहनों तक स्किम्स पहुंचाना चाहते